एक स्टूडेंट क्लास वन से लेकर क्लास टेन तक शायद बिना कोई फिक्र के पढ़ता है। स्पेशली यार पांचवें क्लास तक तो कुछ समझ में भी नहीं आता क्या करना होता है, दिमाग डेवलप नहीं हो पाती, वो कंपटीशन की भावना नहीं आती। सिक्स टू एट ग्रेड में स्टूडेंट्स की ज़िंदगी में वो थोड़ा सा वो कंपैरिजन शुरू हो जाता है कहीं ना कहीं से, या तो दोस्त कर रहे होते हैं, या तो हम खुद कर रहे होते हैं, या तो पेरेंट्स कर रहे होते हैं, कहीं ना कहीं से ये कंपैरिजन शुरू होता है। वो कंपटीशन वाली भावना आने लगती है कि वो मेरे से बेटर कर रहा है, वो भाई फर्स्ट आ रहा है, ये भाई सेकंड आ रहा है, तुम थर्ड क्यों आ रहे हो, तुम्हारे मैथ्स में इससे कम मार्क्स क्यों है। फिर जब बच्चा नाइन्थ ग्रेड में आता है थोड़ा सा डेवलप होता है, तब से वो बच्चा या तो सीरियस हो जाता है पढ़ाई को लेकर, टेंथ को लेकर और ज्यादा सीरियस होने लगता है नाइन्थ से ही, या तो फिर वो बैलेंस रहता है, या तो फिर वो ध्यान देता ही नहीं। फिर जब बच्चा नौ साल के एक्सपीरियंस के बाद दसवीं में आता है, पूरी काया पलट जाती है, क्योंकि जिंदगी में पहली बार ये बच्चा देने वाला होता है एक नेशनल लेवल एग्जामिनेशन, जिसको सब बोर्ड एग्जामिनेशन, बोर्ड एग्जामिनेशन बोलते हैं। चाहे आप सीबीएसई से दो, आईसीसी दो या स्टेट्स पे हो, बोर्ड एग्जामिनेशन देने वाला होता है। और पहली बात, ये बोर्ड एग्जामिनेशन सुनकर ही आधे स्टूडेंट्स तो वहीं पर उनका कॉन्फिडेंस ढीला हो जाता है, समझ में नहीं आता कि इसको फेस कैसे करेंगे। हालांकि है तो ये एक एग्जाम ही जो पिछले नौ साल से वो देते हुए आ रहे हैं, फाइनल एग्जामिनेशन जो है वही टेंथ का भी यही एग्जामिनेशन है, बस इतना ही कि यहां पे वो पूरे कंट्री से कंपीट कर रहे हैं, जहां पर बाकी टाइम पे वो सिर्फ अपने स्कूल के बच्चों से या तो क्लास के बच्चों से कंपीट कर रहे थे। यहां पे क्लास भी है, स्कूल भी है, पूरा देश है सामने। उस बात का डर बैठ जाता है और ये पहला रीजन होता है बच्चों का डिप्रेस हो जाने का। हाँ जी, डिप्रेशन एक बहुत बड़ा वर्ड जो आजकल हम मेरे ख्याल से हर एक स्टेटमेंट में इस्तेमाल करते हैं। यार मैं डिप्रेस हो गया यार, यार ये होमवर्क नहीं हो रहा यार, मैं डिप्रेस हूं बहुत, यार ये सवाल नहीं हो रहा मुझसे, बहुत डिप्रेस्ड हूं मैं यार, अरे यार वो पलट के नहीं देख रही यार, बहुत डिप्रेस्ड हूं मैं, अरे यार इस एग्जाम में मार्क्स बहुत कम आए, बहुत डिप्रेस्ड हूं मैं, यार कल पापा मैंने बहुत डांटा है, मैं बहुत डिप्रेस्ड हूं, यार बोर्ड एग्जामिनेशन की तैयारी नहीं हुई, बहुत डिप्रेस्ड हूं, यार तैयारी पूरी होगी अभी आगे कैसे करना समझ नहीं आ रहा है, बहुत डिप्रेस्ड हूं यार, यार मेरे को कहां से टेस्ट पेपर करना समझ नहीं आ रहा यार, सैंपल पेपर नहीं मिल पा रहा यार, क्या करना है समझ नहीं आ रहा, मैं बहुत डिप्रेस्ड हूं सर, मेरा पूरा सिलेबस कंप्लीट हो गया सर, लेकिन अब क्या करना है समझ नहीं आ रहा सर, पूरा डिप्रेस्ड हूं मैं। The constant, constant rant about depression, depression, depression. And I understand. समझ में आता है मुझे कि डिप्रेशन है थोड़ा बहुत, स्ट्रेस है थोड़ा बहुत, डिप्रेस हो थोड़ा बहुत, I do understand.
वर्ल्ड कप चल रहा है ना, आ, आपको पता है कि रोनाल्डो और मेस्सी ने कितने गोल्स मारे अपनी जिंदगी में अभी तक? आपको एक, आपको हिंट बताता हूं। दोनों, मेसी मेरे ख्याल से पिछले 19-20 साल से है, 2003-2002 के आसपास उन्होंने अपनी करियर शुरू की थी, senior league player of course, ठीक है, और अब वो ऑलमोस्ट है 2022 में अभी हम, तो 19-20 साल उन्होंने फुटबॉल खेला हुआ है। वैसे रोनाल्डो जी भी C R seven is also playing from the same time, 2002-2003 से वो 19-20 साल की तरह से खेल रहे हैं। हालांकि रोनाल्डो ने ज्यादा गेम्स खेले हैं मेसी से, आ, कुछ 50-100 गेम्स ज्यादा, बट हाउएवर आपको पता है कि इस 20 साल के करियर में, 20 साल, समझ पा रहे हो, 20 साल का मतलब आपकी उम्र नहीं है इतनी, आपकी उम्र नहीं है इतनी, 20 साल के करियर में इन लोगों ने कितने गोल्स मारे हैं? एनी आइडियाज? टोटल गोल्स पूछ रहा हूं मैं, इसी वर्ल्ड कप में, उस वर्ल्ड कप में नहीं, टोटल गोल्स पूछ रहा हूं। क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने समवेयर अबाउट 800 के ऊपर गोल्स मारे हैं, 800 के ऊपर, out of somewhere about 1100 plus games. Messi ji ने 800 से थोड़ा कम गोल मारा है, out of somewhere about 1000 plus games. 1000 game से भी ज्यादा खेलने के बाद भी ये लोग 800 गोल ही मारे हैं। पिछले 20 साल फुटबॉल खेलने के बाद भी सिर्फ 800 गोल ही मारे हैं ये लोग, लेकिन इनकी वाहवाही पूरी दुनिया में होती है। लोग देखते हैं भाई कि क्या कर रहे हैं, आज गोल लगेगा नहीं लगेगा, पूरा स्टेडियम खड़ा हो जाता है, जो लोग टीवी देखने बैठे हुए सब खड़े हो जाते हैं, पूरा घर का माहौल बदल जाता है जब ये लोग खेलते हैं। हम भी जब क्रिकेट देखते हैं यही माहौल होता है भाई, हम तो तोड़ फोड़ देते हैं सब चीजें, हम तो लड़ाइयां कर लेते हैं, हम तो भाई बहुत कुछ कर लेते हैं जब क्रिकेट चल रही होती है ऐसी। जब विराट कोहली खेल रहे होते हैं, धोनी जी खेल रहे होते हैं, जो भी लोग हैं सब खेल रहे होते हैं, हम तो भाई तड़प जाते हैं कि नहीं। मेरे कहने का यह मतलब है कि इतने बड़े बड़े आपसे, आपके उम्र से ज्यादा करियर ज्यादा है इनका, फिर भी ऐसा नहीं है कि इन्होंने हर मैच में गोल मारा है, ऐसा नहीं है कि जब जब उनको मौका मिला उन्होंने गोल मारा ही मारा है, हर बार, हर बार नहीं।
तो बात ये नहीं होती है मेरे शेरों और शेरनियों कि आपको जिंदगी के हर मौके पे चक्का लगाना है, हर मौके पे गोल करना है। बात ये नहीं होती है। बात ये होती है कि आपको बस खेलते जाना है। पूरा जो करियर है इनका 20 साल का, शायद और 4-5 साल खेलेंगे तो ये 25 साल का जो करियर है इनका, उन्होंने पूरा खेला, दिल खोल के खेला, और ऐसे खेला कि हर बार उन्होंने कोशिश जरूर की है। 800 गोल हैं, लेकिन 8 लाख से ज्यादा अटेम्प्ट्स हैं गोल करने के। ऐसा एक भी मौका नहीं होगा जिन्होंने छोड़ा नहीं होगा। क्यों छोड़ेंगे वो भाई? क्योंकि उनकी जिंदगी इसी से तो मालूम होती है लोगों को, लोग इनको जानते हैं इस चीज के लिए, तो क्यों नहीं कोशिश करेंगे वो? आप लोग अपने करियर की शुरुआत में भी नहीं हो अभी। आपके टेंथ ग्रेड के मार्क्स आपको पहुंचाएंगे इलेवेंथ ग्रेड तक, आपके प्री बोर्ड्स के मार्क्स आपको कहीं नहीं पहुंचाने वाले, आपके मिड टर्म्स के मार्क्स आपको कहीं नहीं पहुंचाने वाले, बस आपको यह बताने वाले हैं कि आपको कितनी मेहनत और करनी है, बस। टेंथ ग्रेड को और लाइफ को इतना सीरियसली नहीं लेते, बस इतना है कि जब जब गोल नहीं होता है रुकना नहीं है, आगे बढ़ते जाओ। अगर मिड टर्म से मार्क्स नहीं आए हैं तो रुकना नहीं है, प्री बोर्ड्स आएगा। प्री बोर्ड्स में मार्क्स नहीं आ रहे तो रुकना नहीं है, टेंथ बोर्ड में मार्क्स आएगा। टेंथ बोर्ड में मार्क्स नहीं आ रहा तो रुकना नहीं है, ये जिंदगी का एंड नहीं होता है, जिंदगी शुरू नहीं हुई है आपकी। इलेवेंथ में आएगा, ट्वेल्थ में आएगा, जेई या नीट में आएगा, आपके कॉलेज में आएगा। ये भी नहीं होता है नौकरी में फोड़ डालोगे, आपको जो करना है आप कर पाओगे। बस हार नहीं मानना है, खेलते जाना है, खेलते जाना है, खेलते जाना है। और जब आप ऐसे ही खेलते जाओगे, हर एक मौका जो जिंदगी दे रही है उस पे गोल मारते जाओगे या मिस करते जाओगे, लेकिन खेलते जाओगे, तब दुनिया मुड़कर देखेगी आपको, और ऐसे देखेगी कि आप मिसाल बन जाओगे। तो मैं डिप्रेस्ड हूं, मैं डिप्रेशन में हूं, यह बोलने के बजाय बस अपने आप को इतना कहते हैं कि ए जिंदगी चला खेलते हैं।